एक और सुहाना दिन और एक और नया सुभा माइनक्राफ्ट की दुनिया में तो हे गाइज वेलकम बैप टू अनेदर गेम प्ले वीडियो और आज की हम इस वीडियो में खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट का एपिसब नमा चूब तो चलिए शुरू करते हैं और मैं आपको एक बहुत खतरनाफ चीज़ बताने वाला हूँ कि जब मैं आफ कैमरा इसमाहिल ट्राफ्ट की दुनिया में घूम रहा था तभी मुझे अचानक से एक माइनशाफ्ट मिली जैसे ही मैं उसके इंदर गया वहाँ पे में को चार जॉम्बी ने हमला किया पीछे से मकडियों ने हमला किया मैं चारों तरफ से घीर चुका था तभी मैंने निकाली अपनी पिक एक्स और सब का खात्मा किया और मैंने देखा वहाँ पे थे दो स्पॉनर और उन स्पॉनर को तोड़ दिया उस टाइम मुझे नहीं पता थे कि स्पॉनर से क्या-क्या एक्सपी फार्म वगेरा बन सकते हैं मैंने बिना किसी चीज की परवा किये उन तोनों को तोड़ दिया और वहाँ पर मुझे तीन चेस्ट मिले जिसको मैंने आपको दिखाने के लिए छोड़ दिया वाह क्या बार क्या लाइन मार रहा हूंगा चलिए गाइस दिखाता हूं मैं आपको कहा थी वह माइनशाफ्ट यहां पर यहां पर बहुत लंबा लंबा पेड़ थे यहां इधर से हाँ यही पर आसपास थी कही माइनशाफ्ट हमारी यहां पर थी वह माइनशाफ्ट यहां से नीचे जाने पर मिल रहा था इधर से नीचे कूदना था ना हां वो देखो गाईज एक वहां पर आपको चेस्ट दिख रहा है सामने वह अलएक चेस्ट था इस चेस्ट के अंदर में को क्या मिला है ओ माई गॉड आईरन की हेलमेट आईरन की लेगिंग्स और थोड़ा सा आईरन होर सार्वर और 19 गन पाउडर मिले हैं और 5 बीट रूट के सीड्स मिले हैं कमाल की बात है तो इस सब को लेते हैं और दूसरे चेस्ट की और बढ़ते हैं दूसरे चेस्ट इधर थे कहीं हाँ आ इसमें यह क्या है मूजिक डिस्क C418 पता नहीं क्या था और आईरन होर सार्वर बिल गया और तीन लेदर मिल गया है मैं को हट्टी बट्टी छोड़ देते हैं मान में ले लेंगे क्या यही पेतो है पास में और इस वाले चेस्ट में मैं को गोल्डन एपल मिल गया और यह हड़िया लेली मैंने और यह वीड और यह स्प्रिंग छोड़ देता हूं बाद में मिली जाती हैं इनसे मतलब नहीं मैं जा रहा हूं बहार के और जल्दी से बारिश स्टार्ट हो गई है गाईस बारिश की परवा किये बिना मैं भीग के जा रहा हूं अपने गाउ मेरा काऊ, मेरा सहर ओ, वो डड़ तो नीचे ही रह गया इसको उठा लिया मेरे इन्वेंटरी में चला गया फ़ल से बाहर निकालो का गया, का गया ओ, यह ड़़ ड़़ का है, आजा आज यह रहा, ड़़़ड शील्ड के बगल में इसको बाहर निकालेंगे आजा बाहर चुप चाप बाहर आगया ये अब हम उपर चलेंगे इससे डर्ट लगा के ये चला मैं उपर अब सीधा मैं अपने गाउं की और जा रहा एकदम फूपर स्पीड में वासे मेरा गाउं था किस तरफ हा याद आगे म यह अरे यह तो पहाड है मेरा घर का यह गाउं मता का यह बता दो चलीगे इग्नोर करके आप और यह काटे वाले फूल होते क्या यह जूबते हैं फ्ल्ट चाहते हैं ओ इनको खा सकते हैं ओ इससे तो फूट कर वह भी बढ़ रहा है एक खाने पर एक वह बढ़ रहा है खा खाओ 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 नहीं एक खाने पर एक बढ़ रहा ही तो बहुत बढ़ी है इसको खाते हैं हैं बढ़ाते हैं मेरे पूरी हेल्थ फुल होगी और मैंने वाकि सारे फ्लूट स्क्रावर खा ले लिये इनको मैं जाएके अपने खेत में उगाऊंगा आदे बचे में खेत पर और आदे अदूरे खेत पर बनाऊंगा जो मैंने भी आफ कैमरा एक्स्पैंड किया था तो मैं जा रहा हो उपने खेत की तरफ फुल स्पीड में इसको लगाने वो रहा सामने मेरा घर यहीं से बहुत दूर से नजर आता है और यहां पर बता नहीं तीन-चार पिक्स दीशे है अच्छा यह लगता नहीं है अच्छा यह वन टार मुश्पाइल से इनटशार एक सीरेट हाुस जसको सीग्रेट नहीं कह सकते हैं अंडरव्न रूम की तरह क데 घ्न है तो पहले मैं बहुत सारी लेदर्स मंनानी पढ़ने पड़ीं उसके लिए मैं को चाहीवगी तो मैंने बहुत सारी बना ली है लेदर और उसको मैंने रखी अपने इन्वेंटरी में यहां पर मैं डिगिंग शुरू कर रहा हूं अपना घर बनाने के लिए यहां मेरा डिगिंग हो गई स्टार्ट मैं अधर लेडर पर लगा के नीचे जाओंगा पहला में नीचे उतर ही अब एक बाद सामने देखता हूं अब उतरूंगा भी चालों हां आज से ठीक है तो यह हो गया है मेरा गाइस तैयार बहुत सा बहुत गहरा मैंने बनाया है इसको बहुत बड़ा सा रूम भी बनाया है तो चलिए लीचे आपको दिखाते हूं अपने घर का इंटीरियर पे अब काम नहीं किया में सिफ धाचा बनाया है तो अभी इधर बहुत अंदेरा है इधर पहले मैं टॉर्चिस लगा देता हूं एक भी टॉर्च नहीं है और यहां पे मैंने कोने में क्राफ्टिंग टेबल रखी थी वोड़े वो स्टोन पिकेक्स बनाने के लिए तो इसको को इधर इसको उसको ने पे एक 20 को सीडी के पास एक इतर एक इधर एक को इधर रख देते हैं हम एक को इस तरफ लगा देता हूं और एक बीच में ठीक रहेगी आए ठीक है नहीं कुछ जाद ही कोड़े में लगा एंधर से देकने में रगा बाइट में चली गई फिर निकालेंगे इसको यह इधर टीक है अब छोड़ो जैसी मर्जी है एक टॉर्स रहेंगे इसको ले लेते हैं अब मैं चलता हूँ गाइज ऊपर और उपर से इसको करेंगे मतलब बारिश का पानी नीचे आ रहा है तो मैंको डर है कि सारा पानी इख इसको मैं एसे बिल्ट करता जाऊंगा इससे प्यारा सा लुक भी आ जागा क्लों का एक इधर एक इधर फिर ऐसे इधर पर चड़के ऐसे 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 फिर इधर जांप जांप ऐसे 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 करके मैंने एक अच्छी सी ओए ठूटना नहीं लुक बना देता हूँ है ऐसे कोबल स्टोन की इधर से नीचे उतरते हैं और यहां पर दो रह गए एक दो अभी कि इधर से सामने से भी माना हूंगा मैं एक तीन लगेंगे न एक दो तीन यह लग गए कोबल स्टोन अब मैं दोर लेके आ रहा हूं जो मेरे चेस्ट में रखा ब्रे इमेंटरी में रखा हाथा मेरे दोर अव मैं कहां कहां भूंके आगया इतने घर आ गया मैं कोयी जल्दी से चलते है अपने बजिए के वहूं में सीक्रेट हाओस के सामने और मिस्टर पेग मेरे घर के सामने वाट आर यू डूइंग पहले में गाइज मैं सो जाता हूं क्योंकि बहुत ज्यादा रात हो गई है कोई भी पावनता चले मैं इधर घर की डिजाइनिंग में लगाओ पीछे से आके जॉम्मी में को डिजाइन करके चला जाए तो में को नहीं पसंद तो इधर से मैं जाता हूं मेरा घर का है मेरा घर मेरी जमाई सीक्रेट हाउस वे मुर्गी तो अंदर क्या कर रही है गेट ख जलो मेरे फांग में पर मेरे फूल उगाने के लिए छोचा तो था जा कि आप घूमो अपना में को मेरे घर में रहने दो का गया मेरा सीक्रेट हाउस मेरा सीक्रेट हाउस मेरा सीक्रेट हाउस का गया हो रहा हाँ जल्दी से चलो मेरे घर के पास जल्दी चलो मेरे घर के पा सब्सक्राइब to prepare your pre unboxed इसको क्यों वौल्द क्यों बुल्द स्टोन क्यों प्रेशर प्लेक दो बनाई तिस मैंने इकशन है यह हम पर इसांगे यहां लगा देंगे और इसा मेरा गजाये फिसमें अपने बंद उतला पीछें अनुछे दोना निचे-फिर द estado जो तो पर चलो चलो हम ऊपर चलेंगे तो यहां पर देखा गाइस ऑटोमाटिक हो गया मैं बिना बंद के गुसादा बंद हो गया अरे इडंदी रहीं आणा तो और निकालो दूंदी से यह निकाल दिया मैंने अब देखना गाईस में बाहर जौँगा अपने आप बंद हो अब मैं जा रहो एक अपने घर के सामने लगा दे दो, घर के सामने जी लगा दो, अरे टेस्ट प्लेट का रह गया, ओ क्या प्रेशर का रह गया, प्रेशर प्लेट, अरे वही तो नहीं, मैंने जो लगाया था, वही तो नहीं रह गया, अरे शेट मैन, शेट मैन, शेट मैन, पर बहुत सारे स्टोन्स के स्लैब पड़े वे तो एक दो चेट भी जाएंगे तो क्या दिक्कत आता है जे अमको मालम नहीं है तो इधर से बनाएंगे प्रेसर पलेट एक बना लेते हैं बना कि अपने घर के सामने रखेंगे इसको लगा थी पह रखेंगे पंद और ये कितना बढ़िया लग रहा है देखने में कितना आटोमेटिक हो गया अब मेरे पास है आईरा इंगट जल्दी से मैं बना लेता हूं चेस प्लेट और बूट्स और इधर बाखी का बचावा मैं निकाल लेता हूं एक पीसी तो है ब बढ़िया तो मैं बढ़िया और दिखाता हूं मेरी लुक वाह कितना बढ़िया लग रहा हूं उसलिए ताकि आप सब्सक्राइब करें और यही वाला आइकन दवाएं और इसको और पर दवाएं तो I hope you guys like the video तो like करें, share करें, comment करें, subscribe करें और ये जरूर बताएं कि अगली gameplay वीडियो आपको किस topic पर चाहिए तो तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबा